तो चलिए, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का Poshan Tracker App की एक और नई अपडेट में। तो जैसे कि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि Poshan Tracker App में एक नया अपडेट आया है, जिस अपडेट का वर्जन है 18.0। तो इस 18.0 में आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आई है। जैसे कि आप लोग Poshan Tracker App का ये जो पुराना वाला डैशबोर्ड देख रहे हैं, इस अपडेट को करने के बाद आपका ये जो डैशबोर्ड है वो पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा। तो कौन सा मॉड्यूल कहाँ पे ऐड किया गया है, कैसे आपको आगे काम करना है, इसके बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूँ। तो आप लोगों के लिए ये जो वीडियो है वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। इस वीडियो को नई आंगनबाड़ी सेविका या पुरानी आंगनबाड़ी सेविका जो भी देख रही हैं, इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको आगे कैसे काम करना है, जो नया वाला डैशबोर्ड है उस पर कौन सा मॉड्यूल कहाँ ऐड किया गया है, इसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। आप लोग से एक ही छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन भी ज़रूर सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसे कि हम पहले क्या करेंगे कि यहाँ से हम Poshan Tracker App को यहाँ से बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पे हम आ जाएंगे प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे पोषण ट्रैकर। Poshan Tracker लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो याद यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आप लोग यहीं से इस Poshan Tracker App को अपडेट कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे हमारा Poshan Tracker App जो है वो अपडेट होके यहाँ पे आ चुका है। अब सिंपली इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं, ठीक है। इसको जैसे ही हम लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो Poshan Tracker App का होम पेज है वो कुछ इस प्रकार से आपको चेंज करके यहाँ पे दिखाया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप सभी डिटेल्स के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको काम करना है और कौन सा मॉड्यूल कहाँ पे ऐड किया गया है, जिसके बारे में ये पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। जैसे कि यहाँ पे जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं तो फर्स्ट टाइम ही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा नमस्कार, आपका जो भी सेविका का नाम है वो देखने को मिल जाएगा और नीचे में आपका केंद्र संख्या देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको यूनिक कोड भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट टाइम जैसे कि आप लोग Poshan Tracker App खोलते हैं तो आपको डेली ट्रैकिंग पे ले जाया जाता है, जहाँ पे आप लोग अपने आंगनबाड़ी केंद्र का जो स्थिति है उसको दर्शाते हैं कि आपने आंगनबाड़ी केंद्र खोला है या नहीं खोला है। तो फर्स्ट टाइम आपको यहाँ पे जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको आंगनबाड़ी केंद्र खोलने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे जैसे ही आप लोग टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आज हमने अपने आंगनबाड़ी का स्टेटस जो है यहाँ पे ओपन कर रखा है। तो आप लोगों को भी इस प्रकार से अपना आंगनबाड़ी केंद्र का जो स्टेटस है वो इस प्रकार से सेव कर लेना है, ठीक है। फिर से यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे यस का जो ऑप्शन है वो ब्लिंक कर रहा है, क्योंकि अभी ये नया नया अपडेट आया है।
तो कभी आपको देखने को मिलेगा, कभी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, तो इससे आपको डरना नहीं है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आगे आएंगे तो यहाँ पे बच्चों का अटेंडेंस बनाने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ से बच्चों का अटेंडेंस आप लोग देख सकते हैं कि कितने बच्चों को हमने अटेंडेंस बनाया हुआ है, इसकी जानकारी आप लोग यहाँ से ले सकते हैं और यहीं से आप लोग अटेंडेंस भी बना सकते हैं। यहाँ पे है मॉर्निंग स्नैक्स, यानी कि मॉर्निंग स्नैक्स जिसमें कि हम बच्चों को मॉर्निंग स्नैक्स देते हैं, उसका डिटेल्स यहाँ से भर सकते हैं। हॉट कुक मील सेम का भी डिटेल्स यहाँ से बच्चों का भर सकते हैं। उसके बाद है एक्टिविटी कंप्लीटेड, यानी कि आप लोग का जो डेली ट्रैकिंग का काम होता है वो आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। और इसका एक और ऑप्शन दिया गया है, वहाँ से भी जाके आप लोग इसको कर सकते हैं। तो उसके बारे में भी आपको बताऊँगा, वीडियो में आप लोग बने रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो डेली ट्रैकिंग का काम है यहाँ से आप लोग देख पाएंगे किस प्रकार से नया मॉड्यूल में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको होम विजिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कि आपका होम विजिट यहाँ पे दिखा रहा है कंप्लीटेड तीस, यानी कि तीस जो होम विजिट है वो आपने कंप्लीट कर लिया है। और यहाँ पे ड्यू में आप लोग देख सकते हैं कि ड्यू में अभी दो होम विजिट दिखा रहा है, तो दो होम विजिट को आपको यहाँ से आके इसको होम विजिट आप लोग कर सकते हैं। देखिए इसमें ज़्यादा कुछ बदलाव नहीं किया गया है, आपका जो डैशबोर्ड है उसको ही चेंज किया गया है। बाकी प्रोसेस जो है वो आपका पुराना वाला ही प्रोसेस है, जैसे आप लोग पुराने वाले डैशबोर्ड पे काम करते थे उसी प्रकार से आपको इस नए वाले डैशबोर्ड पे भी काम करना है। जैसे कि यहाँ पे होम विजिट पे क्लिक करेंगे और आज का जो होम विजिट है वो आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। जैसे चलिए मैं आपको यहाँ पे एक होम विजिट करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना है, येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। येस जैसे ही आप लोग करेंगे तो आपका यहाँ पे होम विजिट इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएगा। फिर से आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे देख सकते हैं एक होम विजिट, दो होम विजिट दिखा रहा था, यहाँ से ये कंप्लीट होके यहाँ पे thirty one home visit complete हो चुका है। तो इस प्रकार से आपको होम विजिट करना है, ठीक है। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर होगी, लेकिन आपको स्टेप बाय स्टेप इसमें जानकारी मिलेगी कि कौन सा मॉड्यूल कहाँ पे है और आपको कैसे काम करना है, ठीक है। चलिए अब नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक्शन सेंटर दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे जितने भी रजिस्टर बेनिफिशरी हैं वो आप लोग यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप रजिस्टर बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे तो जितने भी रजिस्टर बेनिफिशरी का ऑप्शन है यहाँ पे खुल के आ जाएगा, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन, लैक्टेटिंग मदर। और एक बात देखिए यहाँ पे एडोलसेंट गर्ल्स का भी ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि पुराने वाले डैशबोर्ड में आपको देखने को नहीं मिलता था। उसके बाद यहाँ पे चिल्ड्रन है जीरो से सिक्स मंथ, सिक्स मंथ से थ्री इयर्स और थ्री ईयर से सिक्स ईयर। तो यहाँ पे आप लोग क्लिक करके जो भी बेनिफिशरी है उसको आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगला जो स्टेप है यहाँ पे वेरीफाई आधार का है। जितने भी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई नहीं हुआ रहेगा वो सभी कैटेगरी का एक ही मॉड्यूल में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यानी कि कितने लाभार्थियों का भी आधार वेरीफाई नहीं हुआ है उसका आप लोग लिस्ट यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं और यहीं से जाके आप उसका आधार वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए प्रोसेस सेम ही है, लेकिन आपका जो डैशबोर्ड है वो सिर्फ यहाँ पे चेंज किया गया है।
ठीक है, उसके बाद आते हैं अगला स्टेप जो है वो ग्रोथ मॉनिटरिंग का है। जैसे कि यहाँ पे ग्रोथ मॉनिटरिंग में दिया गया है कि पेंडिंग आपका कितना है ग्रोथ मॉनिटरिंग। जैसे कि ग्रोथ मॉनिटरिंग आपको एक से सात तारीख तक कंप्लीट कर लेना है। तो जो भी ग्रोथ मॉनिटरिंग के डिटेल्स है ये यहाँ से आप लोग इसको मेजरमेंट टेकन पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो कंप्लीट में आप लोग देखेंगे कि इतने बच्चों का हमने ग्रोथ मॉनिटरिंग कंप्लीट किया हुआ है और पेंडिंग में यहाँ पे आ, आ, देख सकते हैं कि इतने बच्चों का आपका जो ग्रोथ मॉनिटरिंग है वो पेंडिंग दिखा रहा है। तो ये एक नया ऑप्शन इसमें ऐड किया गया है। जैसे कि यहाँ पे हम लोग नहीं देख पाते थे कि कितने बच्चों को हमने ग्रोथ मॉनिटरिंग किया है, उसका लिस्ट भी अब आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा अपडेट है आप लोगों के लिए, ठीक है। अब आते हैं अगले स्टेप की ओर। अगला स्टेप जो है यहाँ पे आप लोग टेक होम राशन यानी टीएचआर का जो भी एंट्री आप लोग Poshan Tracker App में करते हैं उसका डिटेल्स आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि कितने को हमने टेक होम राशन दिया है और कितना अभी पेंडिंग है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो इसका भी एक अलग से लिस्ट बनाया गया है जिसमें कि आप लोग कंप्लीट देख सकते हैं कि कितने लाभार्थियों को हमने टीएचआर दिया है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जब टीएचआर आप लोग वितरण करेंगे और उसके बाद यहाँ पर जब भरेंगे तो उसका लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे पेंडिंग में अभी आप लोगों का ये जितने भी लाभार्थी हैं वो यहाँ पे पेंडिंग में शो कर रहा है। तो इसके बारे में अलग से एक वीडियो लेके आएंगे किस प्रकार से आपको ये सभी जो भी मॉड्यूल दिए गए हैं उस पर कैसे आपको काम करना है, ठीक है। उसके बाद अगला जो स्टेप है यहाँ पे सैम एंड अंडरवेट चिल्ड्रेन, जैसे कि बच्चों का sam mam हम लोग चेक करते हैं तो उसको यहाँ पे दिखाया गया है कि इसका भी एक अलग लिस्ट बनाया गया है कि कितने बच्चे यहाँ पे सैम की कैटेगरी में है और कितने बच्चे यहाँ पे अंडरवेट की कैटेगरी में हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक बच्चा यहाँ पे अंडरवेट है जिसका यहाँ पे नाम भी शो कर रहा है, उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक वीडियो भी दिखाया जा रहा है जो मॉड्यूल 16 है, कंगारू मदर्स कैसे अपने बच्चे को देखभाल करती है उसके बारे में यहाँ पे पूरा वीडियो में समझाया गया है, जिसे कि आप लोग देख के यहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। ये तो आपका होम पेज हो गया। इस प्रकार से आपका जो भी होम पेज है वो दिखने वाला है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, यहाँ पे दूसरी कैटेगरी जो है यहाँ पे बेनिफिशरी की कैटेगरी ऐड की गई है। यहाँ पे सेकेंड नंबर ऑप्शन में देखेंगे तो जितने भी बेनिफिशरी की कैटेगरी है, पुराना वाला मॉड्यूल आप लोग देख रहे थे उस प्रकार से यहाँ पे बेनिफिशरी को ऐड किया गया है। तो यहाँ पे आप लोग इस प्रकार से आके किसी का भी न्यू रजिस्ट्रेशन जो भी डिटेल्स यहाँ पे भरना चाहते हैं वो आसानी से भर सकते हैं, ठीक है। अब अगला स्टेप आते हैं, जैसे कि थर्ड नंबर स्टेप जो है यहाँ पे डेली ट्रैकिंग का ऑप्शन यहाँ पे भी दिया गया है। यहाँ से भी जाके आप लोग बच्चों का जो अटेंडेंस है, मॉर्निंग स्नैक्स है, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग भर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो पूरा डिटेल्स यहाँ पे खुल के आ जाएगा। जिनको भी मॉर्निंग स्नैक्स, एस और अटेंडेंस बनाना है वो यहाँ से आके आप लोग बना सकते हैं।
ठीक है, एक्टिविटी भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एक्टिविटी पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक्टिविटी भी आप लोग भर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आते हैं अगला स्टेप की ओर। अगला स्टेप जो है यहाँ पे होम विजिट का है। जैसे कि होम विजिट भी आपको होम पेज पे ही देखने को मिल जा रहा था और यहाँ पे भी आप लोग होम विजिट आके सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जो मोर वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिस्ट आप लोग देख रहे थे, जो पुराना वाला लिस्ट यहाँ पे दिया गया था, उन सभी लिस्ट को A W C user, A W C status और ए डब्ल्यू सी इंफ्रा यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन में ऐड कर दिया गया है। और जैसे कि यहाँ पे आधार वेरीफाई का ऑप्शन भी आप लोग देख सकते हैं, जो यहाँ से भी आप लोग आधार वेरीफाई जितने भी लाभार्थी हैं उसको आप लोग आधार वेरीफाई कर सकते हैं। बाकी सारा चीज़ यहाँ पे सेम ही है, प्रोसेस आपका सेम ही है, लेकिन आपका जो ये मॉड्यूल है सिर्फ मॉड्यूल को ही चेंज किया गया है। जैसे कि यहाँ पे हम इवेंट वाले पे क्लिक करते हैं और इवेंट वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे C B E, yoga day, V H S N D training module, ये सभी मॉड्यूल के बारे में आप लोगों को पता है कैसे भरना है। जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, सात तारीख का जो गोदभराई दिवस होता है उसको हमने यहाँ पे नहीं भरा है, तो यहाँ तो यहाँ पे हम कैलेंडर पे क्लिक करके यहाँ पे डेट डालेंगे और डेट डालने के बाद यहाँ पे और यहाँ पे हम लोग थीम सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सबमिट करेंगे तो हमारा जो वी एच सी बी वाला कार्यक्रम है इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को इस Poshan Tracker App के नए मॉड्यूल पे काम करना है। जैसे कि हमने आपको इस मॉड्यूल के बारे में सभी जानकारी दे दी है। अगर आप लोगों को कोई भी मॉड्यूल के बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं उसका वीडियो लेके आने की कोशिश करूंगा। उम्मीद है मैंने आपको इस 18.0 के नए अपडेट के बारे में, इस नए डैशबोर्ड के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी हो, स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को समझ में आ गई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।